अब मुंबई से इस वक्त की बड़ी कबर आ रहे हैं जहां मुंबई में कॉमेडियन भार्ती सिंग के घर पर एनसीबी ने चापे मारी की है आपको बता दे कि वॉलेवोड ड्रग्स मामले में नार्कोटेक कंट्रोल ब्यूरो ने बड़ी कारवाई करते हुए कॉमेडियन भार्ती सिंग के घर से 86.5 ग्राम गांजा जो है वो बरामत किया है आपको बता दे कि एनसीबी ने भार्ती सिंग को फिलाल गिरफतार कर लिया है और पती हर्ष से पूश्टाश की जा रही है इसकी बड़ी कबर हम आपको बता दे जो मुंबई से आ रही है जहां एक बार फिर नार्कोटेक कंट्रोल ब्यूरो ने बड़ी कारवाई की और आपको बता दे कि कॉमेडियन भार्ती सिंग के घर पर छापे मारी की गई और इस दोरान भार्ती सिंग के घर से 86.5 ग्राम गांजा जो है वो बरामत हुआ है आपको बता दे कि इसके बाद एनसीबी ने भार्ती सिंग को गिरफतार कर लिया है और कॉमेडियन भार्ती सिंग को कल यानी रविवार को कोट में पेश किया जाएगा इसके बड़ी कबरम आपको बता दे जो मुंबई से आ रही है आपको बता दे कि फिलहाल भार्ती सिंग के पती हर्ष से अभी भी एनसीबी की पूछताच जो है वो जारी है आपको बता दे कि पूछताच के बाद पती हर्ष की भी किसी भी समय गिरफतारी हो सकती है इसकी बड़ी कबरम आपको बता दे जो मुंबई से आ रही है जहां NCB ने बड़ी कारवाई की और आपको बता दे कि मुंबई में कॉमेडियन भारती सिंग के घर से NCB ने गांजा परामत किया है जिसके बाद NCB ने भारती सिंग को गिरफतार कर लिया है आपको बता दे कि भारती सिंग के पती हर्ष से अभी भी NCB की पूश्ताच जारी है और कोमेडियन भारती सिंग को कल यानि रविवार को कोड में पेश किया जाएगा आपको बता दे कि पूश्ताच के बाद पती हर्ष की भी कभी भी गिरफतारी हो सकती है इसके बड़ी कबर हम आपको बता दे जो मुंबई से आ रही है जहाँ नार्कोटिक कंट्रोल ब्यूरो ने एक बार फिर बड़ी कारवाई की और आपको बता दे की भारती सिंह के घर पर छापे मारी की गई है जिसमें भारती सिंग के घर से 86.5 ग्राम गांजा जो है वो बरामत किया गया है आपको बता दे कि इसके बाद NCB ने भारती सिंग को गिरफतार कर लिया है लेकिन पतीस हर्ष से अभी भी NCB की जो पूछताच है वो जारी है और कोमेडियन भारती सिंग को कल यानि रविवार क कोर्ट में पेश किया जाएगा और उसके बाद उनको रिमांड पर भी लिया जा सकता है जब की बड़ी कबर हम आपको बता दे जो मुंबई से आ रही है